सत श्री अकाल, नमस्कार हमारे सभी किसान भाइयों को। किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है FARMING GYAN चैनल में। किसान भाइयों, इस बार किसान भाइयों को दस हज़ार रुपये प्रति कुंटल भाव मिले हैं। वो कौन सी ऐसी फसल है जानेंगे। जब फसलों का प्रोडक्शन बढ़ जाता है, जब सप्लाई बढ़ जाती है तो मार्केट में डिमांड कम हो जाती है। डिमांड कम होने से फसलों के टॉप भाव भी नहीं मिल पाते हैं। इसलिए फसलों के ज़्यादा भाव लेने के लिए हम सबको एक चरणबद्ध तरीके से खेती करनी चाहिए। इससे बहुत बड़े बेनिफिट व फ़ायदे मिलेंगे। जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। आप लोग वीडियो को एंड तक किसान भाइयों जरूर देखें। अगर चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास वाली घंटी को प्रेस कर लें, जिससे खेती के वीडियो आप लोगों तक समय से पहुंचते हैं। अब बेनिफिट कौन-कौन से वो मिलते हैं जानेंगे। नंबर एक, फसल चक्र अपनाएंगे तो मिट्टी की उर्वरा शक्ति भी बढ़ेगी किसान भाइयों, जिससे फसलों का उत्पादन बढ़ेगा। दूसरा नंबर, मार्केट में भाव भी ज़्यादा मिलेंगे जिस फसल को हमने लगाया है। जैसे मैंने इस बार आप लोगों को अक्टूबर में वीडियो के माध्यम से सरसों की बुआई करने के लिए उत्साहित किया था किसान भाइयों। पता था कि भाव अच्छे मिलेंगे, भाव किसान भाइयों को मिल भी रहे हैं। तेल का भाव ज़्यादा होने से किसानों को सरसों के भाव भी ज़्यादा मिल रहे हैं। जैसे कि पिछली बार सरसों के भाव आखिर में आकर नौ हज़ार, दस हज़ार रुपये प्रति क्विंटल तक रहे थे अधिकतम। इस बार की बात की जाए तो किसान भाइयों, सरसों की कटाई कंप्लीट लगभग होने वाली है। जो खेत खाली होंगे उसमें किसान दूसरी फसलें आसानी से ले लेते हैं। यूपी के अधिकतर किसान हमारे जो हैं सरसों की कटाई करके गन्ने की बुआई भी कर रहे हैं और दूसरे राज्यों के किसान भी किसी दूसरी फसलों की बुआई कर लेते हैं। अगर सरसों के रेट की बात की जाए तो किसान भाइयों, जिन किसान भाइयों के पास पुरानी सरसों अभी है तो उसका रेट इस बार नई सरसों के मुकाबले ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि पुरानी सरसों में किसान भाइयों तेल की मात्रा ज़्यादा होती है, इसलिए मंडियों में रेट अच्छे मिलेंगे। अगर बात की जाए सरसों के भाव में, सरसों के भाव साढ़े छः हज़ार रुपये, साढ़े सात हज़ार, आठ हज़ार और साढ़े नौ हज़ार और नंबर एक क्वालिटी की जो सरसों थी वो दस हज़ार रुपये प्रति क्विंटल तक भी किसान भाइयों को भाव मिले हैं सरसों के इस बार। अब सरसों का उत्पादन किसानों को क्यों कम मिलता है यह भी जानना किसान भाइयों जरूरी होता है। सबसे पहले सरसों की बुआई सही टाइम पर करनी होती है, वह नंबर एक क्वालिटी का बीज लेना होता है। सरसों में खाद प्रबंधन सही करना चाहिए, सल्फर इसमें जरूर प्रयोग किसान भाइयों करना चाहिए। खाद अगर आप प्रयोग करने जा रहे हैं, फास्फोरस देनी है तो सिंगल सुपर फास्फेट खाद जो आती है बहुत सही रहती है, लेकिन आप लोगों को single super phosphate original bill के साथ लेनी होती है, क्योंकि डुप्लीकेट सिंगल सुपर फास्फेट खाद जो है मार्केट में बहुत उपलब्ध करवाई जा रही है। अब सरसों में दो से तीन सिंचाई बहुत जरूरी होती है किसान भाइयों। पहली सिंचाई का महत्व बहुत होता है। तीस दिनों पर जब हम पहली सिंचाई करते हैं उस समय यूरिया सल्फर का टॉप ड्रेसिंग जरूर करनी चाहिए। अब आगे अभी सरसों के रेट बढ़ने की बात की जाए तो आप लोग किसान भाइयों जानते होंगे यूक्रेन रूस का युद्ध अहम होगा। लंबा युद्ध चला तो तेल की कीमतों में तेजी देखने को मिलेगी। तेल का रेट बढ़ा किसान भाइयों तो सरसों का रेट भी ऊपर बढ़ेगा, जिससे किसानों को अच्छे भाव मिलेंगे। अगर किसान भाइयों आप लोगों ने सरसों स्टोर करना चाहते हैं, अगर आपने कटाई करके कटाई कंप्लीट कर ली है तो सरसों को लगभग दो से तीन धूप ज़रूर लगवानी चाहिए, जिससे उसके अंदर जो नमी है, मॉइस्चराइज़र है, उसके बाद आप लोगों को बोरों में भर के स्टोर करना चाहिए। अगर आप गीली सरसों बोरों में भर के स्टोर करेंगे तो क्वालिटी ख़राब हो जाएगी, दानों पे धब्बे बन जाएंगे, दाने काले हो जाएंगे और वज़न कम हो जाएगा। इसलिए आपको नमी सुखाकर ही सरसों का स्टोर करना चाहिए। अगर आप रुक के सरसों की बिक्री करते हैं तो अच्छे रेट आगे देखने को मिलेंगे। और भी किसान भाइयों, आप लोगों को मसूर की जो फसल आती है उसकी बुआई करनी चाहिए, उसके भी अच्छे रेट हैं। वैसे मैं किसान भाइयों गन्ने की बुआई करने के बाद अक्टूबर सेविंग में लाइनों में सरसों व और मसूर की बुआई करता हूँ, अच्छे रेट मिलते हैं और उर्वरा शक्ति भी बढ़ती है। आगे आने वाले वीडियो इसी तरीके से होंगे, ज़रूर किसान भाइयों देखिएगा। इस वीडियो को किसान हित में प्लीज़ दबाकर शेयर कीजिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।